दोस्तों को नमस्कार। आज हम आपको बताएंगे एक ऐसे पत्ते के बारे में जिस पत्ते को खाने से आपको कभी Heart Attack नहीं आएगा, आपका खून शुद्ध हो जाएगा और इस पत्ते में भरपूर रूप से calcium, iron, phosphorus, vitamin A और भी इसमें बहुत सारे तत्व पाए जाते हैं। अगर आप इसको बच्चों को खिलाना शुरू कर दे, आप देख रहे होंगे कि सामने जो बच्चा है वो खा रहा है, तो आपके बच्चे के शरीर का विकास भी होगा और उसका जो दिल है, जो उसका हृदय है, वो पूरे तरीके से स्वस्थ रहेगा। और आपको कितने पत्तों का सेवन करना है और किस समय इनका सेवन करना है वो आपको मैं इस वीडियो में बताऊंगा और किस प्रकार आप इससे अपने जो हृदय को स्वस्थ रख सकते हो, अपने खून को साफ कर सकते हो और इसके फायदे तो अनेकों हैं और किस तरीके से आप बच्चों के विकास के लिए और जिनके शरीर में calcium की कमी होती है उसके लिए जबरदस्त पत्ते हैं। तो आपको ये कम से कम रोजाना कितने सेवन करने हैं कि कम से कम आप सात, आठ, दस पत्ते आप आराम से खा सकते हैं, जो थोड़े कच्चे पत्ते हो। तो इस तरीके से आप देखिए और किस समय खाना है वो मैं आपको बता रहा हूं। देखिए ये जो आप देख रहे हो, जो ये अभी पत्ते खा रहे हैं, ये क्या है? ये है सहतूत के पत्ते। देखिए ये जो छोटा आप पेड़ देख रहे हो, आप इसे अभी पौधा भी बोल सकते हो या आप इसे पेड़ भी बोल सकते हो। तो ये बहुत लंबा हो जाता है। ये सहतूत का पेड़ है, इसके पत्तों में calcium पाया जाता है। देखिए आजकल हम देखते हैं कि हमारे शरीर में calcium की कमी हो रही है, क्योंकि जो दूध है वो मिलावटी मिल रहा है, जो और चीजें हैं calcium की वो मिलावटी मिल रही है, लेकिन भाई पत्तों में क्या मिलावट होगी ये तो आप भी सोच सकते हो। और अगर आप इसको, अगर आपको calcium की पूर्ति करनी है तो आपको सुबह सुबह दस से पंद्रह बीस पत्ते खा लीजिए और इसके साथ खाली पेट खाना है, ध्यान रखिए। और अगर किसी के पास समय है तो आप कुछ पत्तों को लीजिए, उनको पीस लीजिए और पीसने के बाद उसमें थोड़ा पानी मिलाकर उसको छान के और उसको पी जाइए। आपके शरीर में calcium की कमी नहीं रहेगी। और सुबह सुबह बच्चों को घुमाने लेके जाइए, ऐसे ही उनको दस पाँच दस पत्ते चबवा दीजिए तो आप देखेंगे उनके शरीर में भी कभी calcium की कमी नहीं रहेगी। इसमें एक और बहुत महत्वपूर्ण तत्व पाया जाता है। आजकल आप देखते हैं कि heart attack, हार्ट फेलियर, आप क्या करते हैं कि बीस से चालीस साल के लोगों के बीच में ही आजकल ये समस्या बहुत ज्यादा उत्पन्न हो रही है। पहले तो हम ध्यान नहीं रखते, बच्चों को क्या खिलाते हैं? बच्चों को खिलाते हैं पिज्जा, बर्गर, आलू टिक्की, समोसा, अनेकों ऐसी ऐसी चीज जो फास्ट फूड है, जो सबसे बड़ा जहर है वो है नूडल्स, जो हम चाहे आप उसमें कुछ भी बोल लीजिए, जितने भी ये टू मिनट में रेडी हो जाए, ये हो जाए, वो हो जाए, ये जो सभी चीजें हैं ये क्या करती हैं कि आपकी आंतों में पूरा कचरा जमा कर देती है। कचरा जमा होने के बाद गैस बनती है, गैस बनने के बाद आपको धीरे-धीरे आपकी नस नाड़ियों पे खराब असर पड़ता है। फिर क्या होता है, खराब असर पड़ने के बाद आपके हृदय पर दबाव पड़ता है, और जब आपका हृदय वो दबाव, जब आपका हृदय वो दबाव झेलना बंद कर दे तो बस फिर Heart Attack और हार्ट फेलियर जैसी ही समस्या उत्पन्न होती है। तो उसके लिए इसके पत्तों में भरपूर रूप से पोटेशियम पाया जाता है। दोस्तों, पोटेशियम एक ऐसा तत्व है जो आपके हृदय को लंबे समय तक स्वस्थ बनाए रखता है। तो पिज्जा बर्गर की बजाय अगर आप जितने पत्ते मैं आपको बताता हूं इनमें ना कोई मिलावट होती है, तो आप इन पत्तों का सेवन कराइए, आप देखेंगे कि आपका हृदय पूरे तरीके से स्वस्थ हो जाएगा। इसके लिए आप एक और कार्य कर सकते हो कि आपको ने कुछ पत्ते पीसे, आपने कुछ पत्ते पीस दिए, उसके बाद आप उसमें पानी डालिए और उसमें थोड़ी सी मिश्री मिला दीजिए, वो आपके पेट को और भी ठंडा करेगी। कुछ लोग बोलते हैं कि पेट ठंडा हो गया तो सब ठंडा हो जाएगा। दोस्तों, अगर पेट गर्म हुआ तो जरूर आप लोगों का सब ठंडा हो जाएगा, आपका शरीर भी ठंडा हो जाएगा। सबसे पहले आपको अपने पेट को बैलेंस करना है। दूसरा चीज, अब हम बात करते हैं कि बच्चों में आजकल खून की कमी बहुत अधिक हो रही है, तो उसको भी आप ये सहतूत के पत्ते खिलाइए। और ये सहतूत आसपास बहुत जगह मिल जाता है, लगभग हर जगह सहतूत मिल जाता है, तो आपके बच्चों में आयरन की भी कमी नहीं रहेगी, तो आप इन पत्तों को खिलाइए। और दूसरा, अगर हमें अपने रक्त को साफ करना है तो रक्त को साफ करने के लिए बड़ा ही अच्छा ये एक पौधा है या एक पेड़ है। देखिए, अगर आप बच्चों का बचपन से ही ध्यान रखें और जो बचपन से थोड़े बड़े हो गए हैं वो भी खुद का ध्यान रखें, तो आपका जो पूरा स्वास्थ्य है वो इन पत्तों के द्वारा सही हो सकता है। या अगर स्वास्थ्य गड़बड़ाया नहीं है, क्योंकि गड़बड़ाने के बाद तो बहुत ज़्यादा समस्या हो जाती है, उसको ठीक करने में बहुत मेहनत करनी पड़ती है। अगर बीमारी को आने से पहले ही हम उसका ध्यान दे लें, जैसे इन पत्तों वगैरह का सेवन करें, ना इनमें कोई मिलावट है, तो आप पूरे तरीके से स्वस्थ रह सकते हैं। तो आपको रक्त साफ करने से आपके शरीर की लगभग हर बीमारी दूर हो जाएगी। तो उसके लिए आपको सुबह सुबह खाली पेट आप इसको पीसिए, थोड़ा सा इसका रस निकल जाएगा। उसको पानी डाल के ही उसका रस बनेगा। उसके साथ आपको क्या करना है, उसके साथ आप थोड़ा सा मिश्री मिला दीजिए। मिश्री मिला देने के बाद देखिए जो सहतूत होता है वो आपका वात, वात मतलब वायु के रोग उनको दूर करता है, और जो मिश्री है आपके पेट को ठंडा करता है। जो आपके पेट में गैस बनती है उससे आपका खून भी खराब हो जाता है, हृदय पर दबाव पड़ता है। तो आप जब इनके पत्तों के साथ आप उसमें मिश्री मिला देंगे तो आपका वायु दूर और आपका पेट शांत हो जाएगा, तो उससे आपका खून भी शुद्ध होगा, आपका लीवर भी अच्छा होगा, आपका किडनी के ऊपर भी अच्छा प्रभाव पड़ेगा और आपके लगभग अनेकों रोग दूर हो जाएंगे। तो उम्मीद करता हूं आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और लाइक करें, और जिसने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब करें। तब तक सभी को धन्यवाद।